मैं शेक शाहिदली यूटी मिरर से आपके सामने एक बार फिर छीरी गाला मसाला दा निउज लेके कुछ दिन पहले यहां पर इलेक्शन हुआ था इलेक्शन में जो यहां के नुरुदिन चौदरी है उन्हों तो रोड की बात करें तो रोड लगबग एलेक्शन के कुछ दिन पहले ही बना और अभी यह कॉंक्रीट का रोड जो है उखड़ गया है इसमें से सारी कॉंक्रीट बाहर आ रहे हैं अभी हम आपको रोड का भी दिखाएंगे कि रोड की स्थितिक क्या है वह चीज वह अपना करप्शन छुपाने के लिए उपर डामर डाला गया है कि किसी को दिखे ना कि इसकी गिट्टिया बाहर निकल रही है जहां पर भी कॉंक्रीट रोड बनता है वह रोड काफी बैतर होता है काफी साल तक चलता है यहां तो अभी तक एक बारिज भी नहीं गिरा और रोड के बाहर निकलना शुरू हो गए और यहां के कुछ लोग से हम पूछते हैं कि यह रोड बनके कि टाइम हुआ है यह रोड को पना है यह पांच शे मेंटना वह मतलब पांच शे मेंटना जब इलक्षन का दोर चल रहा था तो फिर अभी तक कि एक भी वारिज इसने खाया नही अब देख सकते हैं चार पाच मेंटने में रोड की कंडिशन खराब रोड उखनना शुरू हो गया है सारे उसके कॉंक्रेट्स के गिट्टी बाहर निकलने लग गया है यह यह करप्शन की निशानी है अगर हमारा सिस्टम करप्ट रहेगा तो काम ऐसा ही होगा और दूसरे भी यहां के रोड टच शॉप वाले उनसे भी हम पूसते आखिर यह रोड कब बना था तो कि नामें आपका नारण भै कितने साल से यह आप जुकन चला रहे चार साल से मैं आपसे यह पूस्टा जाता हो कि यह रोड कब बना है कि कितना टाइम हो गया लगबख तीन चार मैंना पहले यह रोड बना है आप देख सकते हो रोड की दज्जे उड़ गई है और अपना यह चुपाने के लिए यह करप्शन रोड का चुपाने के लिए यह रोड पे डामर बिचाया जा रहा है डामर की एक काली चादर डाली जा रही है रोड के उपर कि दिखाना चाता हूं आपको विजिव मैं कैमरा में से गुजारिस करता हूं कि रोड का विजिल दिखाये रोड पे पुरा डामर डाला हुआ है और रोड पे इसका कॉंक्रिट बाहर निकल रहे हैं मुझे पता नहीं आप देख पा रहे हैं या नहीं देख पा रहे हो अगर यह देखिए रोड के कॉंक्रिट एक जगह नहीं तो पुरा रोड के कॉंक्रिट बाहर निकल रहे है